या यृर्ण इस विडियो शीरिय्स में आप Сबी का स्वागत है तो दूस्तों एमके में सुआइज की कि मैट्स के 10 क्लास मैट्स की यह वीडियो सिडी हैं इसकी थर्ड वीडियो है और दूस्तों क्योंकि लोगम्डाउन के जल्दें एमके यह कि अपरियास है कि आपको घर बैठे सभी सब्जेक्ट की सभी वीडियो आपको मिले और वो भी free of cost तो दोस्तो चलते हैं start करते हैं तो दोस्तो प्रीवेस वीडियो तक हमने वृत के बारे में और वृत की प्रिदी से रिलेटेट जितने भी टाइप के कोशन थे वो सभी कर लिये थे तो दोस्तो इस वीडियो में करने वाले हैं वृत के शेत्रफल के बारे में study तो start करते हैं दोस्तो वृत का शेत्रफल तो दोस्तो हमें पता है कि यह हमारी जो अकर्ती होती है वो है व्रत और दोस्तो यह जो है जो निश्चित मिंदू होता है वो है वृत का केंद्र O और दोस्तों ये है वृत की तरीजा जिसको हम लिखते हैं R से तो दोस्तों वृत का शेतरफल क्या होता है यदि वृत की तरीजा R होती है तो वृत का जो शेतरफल है वो क्या होता है तो दोस्तों वृत का शेतर व्रद्धि के बात करतेैं तो परीदी होती है डू पाई आर लेकिन आपको क्या करने हैं कि इसnaha करके आर खिभर में लेकर घर के जाना है तो बन जाएगा बोस्तों लीजा प्रेट का दिकार को कि फॉमला हो जाएगा आज menor सक्यर जहां पे आर जो व्रित की त्रीजा है और पाई वही सेम हमारा 22 वटे साथ या 3.14 है तो चलिए दोस्तों व्रित के शेत्रफल के बारे में हमने जान लिया इसके बाद हम बात कर रहे थे अर्ध वरत की प्रिदी के बारे में तो हमने वड़ लिया था अब हम यहां पर बात करते हैं कि अगर व दें हम उलौ'. ذो दोस्तों यह आपको चीज याद रखनी है कि व्रिद का शेत्रफल होता है पाई और स्केइर अर्ध वरत का शेत्रफल होता है एक बात दो पाय अस्कूर या पाय यार्द 2 अस्कूरल कर लेते हैं हूं कने है थाख आ तो तो यहाँ पर question number one पहले type first का question हम लेते हैं यहाँ पर type first का question simple है कि आपको त्रीजा दी गई होगी और आपको व्रत का शेत्रफल फाइन करना होगा तो चलिए दोस्तों question जैसे आगया कि यदी व्रत की त्रीजा यदी व्रत की त्रीजा 49 cm है 49 cm है तो व्रत का शेत्रफल ग्याद कीजिए तो यहाँ पर simple हमारा वही तरीका जो हम starting से करते आएं हैं सबसे पहले हमें लिखना है कि दिया क्या है हमें दिया है क्या दिया है व्रत की त्रीजा और यहाँ पर आपको व्रत की त्रीजा के ब्रेकेट में आर लिखना है क्योंगे हम formula में आर की जगे पर इसका मार रखते हैं तो यहाँ पर हम show करेंगे कि आर लिए हमने व्रत की त्रीजा जो की लिए है 49 cm फिर हम लिखेंगे कि हम जानते हैं सेम वही तरीका हम जानते हैं क्या जानते हैं वृत का शेत्रफल जानते हैं वृत का शेत्रफल कितना होता है वृत का शेत्रफल वहां पर 2 पाई आर होता था प्रीदी में यहां पर होगा पाई आर स्केयर तो यहां पर सिंपली पाई का मान 22 बटे साथ आर का मान आर की वेल्यू यहां पर रख दीजिए 49 इंटू 49 अब सातू सातू उन्चास तो साथ से कैंसल आउट हो गया साथ को इसे जब गुड़ा किया तो 154 हो गया 154 को इससे मल्टिप्लाई करते हैं यह हो जाएगा दोस्तो 7546 मिटर स्केयर अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान दिजिएगा कि हम परीदी में मिटर या सेंटी मिटर लगा रहे थे लेकिन शेत्रफल में हम सेंटी मिटर स्केयर या मिटर स्केयर क्यों लगा रहे हैं तो यहां पर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है कि परीदी में हम 2 पाई आर लेते थे मतलब आर में मिटर या सेंटी मिटर आता था तो वो एक बार ही आता था आर एक बार आता था तो उसक इसका भी सेंटीमेटर और इसका भी सेंटीमेटर सेंटीमेटर गुना सेंटीमेटर क्या बन जाएगा यह तो बन जाएगा सेंटीमेटर स्केर लेकिन यहां पर सिर्फ क्या बन दादा सेंटीमेटर तो यहां पर बहुत ही ध्यान देना है कि परिद्धी जो निकलेगी वह हमा तो इसलिए मैंने यहां पर जब 30 cm में थी तो शेत्रफल को आमने सेंटीमेटर स्केयर में निकाला तो यह चीज आपको बस ध्यान देनी वाली है यहां पर तो चलिए दोस्तों अगर यहां पर वो कहता कि इस अर्दवरित का शेत्रफल निकालिए तो आम सिंपल ही शेत्रफल को आदा कर देते यहां बटा में दो लगा देते यह 11 हो जाता और इसका आधा जब कर देते तो आदा कीजिए इसको जब आप दो से भाग देंगे तो क्या थो कि तो थी-जाइ इम बच्छिया साथ दूनी 14 एक बच गया फिर चार साथ ve vivir 24 से года और फिर 6 तra 3 से गया तो अर्दवरित अगर होता हमारा तो अर्दवर इत-वरित का शेत्रफक प्ल कितना आता इं पर का शेत्रफल कितना आता 16.85 शेत्रफल या घान अद।्स locks स्केर में यह मिटर स्केर में आएगा चले दूस्तों यह हमने कर लिया अब शेत्र हमनेे और चाहिक आप को देखते हैं तो दोस्तों टाइप टू के जो है कुशिन्स हम कर लेते हैं एक कुशिन टाइप 2 का हम ट्राई करते हैं यहाँ पर आपको खेटरफल दीया होगा और आपको उसकी तृज़ा निकाल ली होगी तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिगा कि यदि किसी यदि किसी वृताकार प्लेट का थोड़ा सा कुशन को अच्छे से फॉरम किये हैं हमने यदि किसी वृताकार प्लेट का शेत्रफल अब आपको पता है कि शेत्रफल 21 स्केर में होगा हमेशा प्लेट का क्षेत्रफल 154 cm स्केर हो तो उस व्रित की त्रिज्जा ग्याद कीजिए अब हमें क्षेत्रफल दिया हुआ है और हमें उसकी त्रिज्जा फाइन करनी है तो चलिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन सेम उसी तरीके से की से पहले हम लिखते हैं कि हमें क्या दिया है दिया है व्रित अकर प्लेट लिख लीजिए या सिदा व्रित लिख लीजिए व्रित का क्षेत्रफल बराबर हमें दिया है 154 cm स्केर और हम जानते हैं अब आपको क्षेतरफल और ट्रिजा में relation बताना है कि वरित का क्षेतरफल कितना होता है तुँ यहां पर जब R की value होती थी तब यहां रखते थे लेकिन आप अगर वरित के शेतरफल की value बता है हमें तो उसकी value यहां पर रखने वाले हैं तो यहां पर दीजिए एक सो चोपन बराबर पाई की वेल्यू बाईस बटे साथ इंटू आर स्केर अब आपको क्या करना है इसको उठा करके इदर लाना है साथ भाग में है इदर गुणा में आएगा बाईस इदर गुणा में है इदर भाग में आएगा तो चलिए एक सो चोपन साथ भाग में था गुणा में आ गया और बाईस गुणा में था भाग में आ गया बराबर आर स्केर अब दोस्तों इसको कारते हैं ग्यारा से कटेगा ग्यारा दूने बाईस और यहां पर चोदा से कटेगा चोदा इंटिउ 11 254 तो यहां पर इसको वापिस एकार दें अगर तो साथ दूनी चोदा तो यहां पर साथ आ जाएगा सात साथ वरभिल करना है आपको पता है जब हम स्केर करते हैं तो लिखते हैं कि दोनों तरफ वरग करने पर और जब हम स्केर को हटाते हैं तो वहां पर कह देते हैं कि दोनों तरफ वरग मूल करने पर दोनों तरफ वरग मूल करने पर यानि नॉर्मल अगर सिंपल लेंग्वेज में बोले तो हमें क्या करना है इसका अंडरूट लेना है अंडरूट लेंगे तो यह हो जाएगा आर और इसका साथ तो त्रिज्जा की वैल्यू हमारी आ गई साथ लेकिन अब त्रिज्जा की वैल्यू किस में आएगी हो जाएगी साथ सेंटीमेटर तो होफुली टाइट सेकिंड के जो कुछन ने ट्राइए किया वह आपको समझ आ गया होगा चलिए दोसों कुछ और कुछ इस पर डिसकस कर लेते हैं तो यहां पर जो है एक कुछन हमने कर लिया शेतरफल से रिलेटेड एक और कुछन हम यहां कर लेते हैं कि यदी कुछन है कि यदी व्रत की त्रीजा यदी व्रत की त्रीजा साथ सेंटीमेटर हो तो उसका क्षेतरफल क्या होगा यह फटा-फट से आप अपनी नोट्बुक में करिए फटा-फट से अगर व्रत की त्रीजा साथ सेंटीमेटर है तो उसका क्षेतरफ क्या होगा यह कोशन है बिल्कुल आसान बस आपके थोड़ी सी प्रेक्टिस होनी चाहिए तो फटा-फट से इस कोशन को सौल करके फटा-फट से अपनी नोटबुक में लिखिए और उस आपको पता है कि जब भी हम मैस पढ़ने वैठते तो आपके हाथ में पैन और आपके ह सेतरफल तरलिया होगा आपने तो चलते हैं इसके सोलीशन की तरफ तो सोलीशन बिल्कुल उसी तरीके से दिया है हमें क्या दिया है वरत की तरीजा वरत की तरीजा small r is equals to 7 cm हम जानते हैं कि वरत का क्षेतरफल क्या होता है वरत का क्षेतरफल is equals to pi r square pi r square होता है pi का मान 22 बटे 7 r का मान 7 और क्योंकि square है तो दो बार गुना में आएगा साथ से साथ कैंसिल साथ को 22 से गुना किया 7 टूजा 14 साथ दूनी 14 एक यहां से कैरी हो जाएगा यहां पर और साथ दूनी 14 और एक पंद्रा 154 कैरी मतलब हांसिल आ जाएगा तो इसका जो शेत्र फल है वो हो जाएगा 154 सेंटीमीटर square या वर्ग सेमी भी इसको आप कह सकते हो 154 वर्ग सेमी इसका हो जाएगा आंसर तो फ्रेंट्स दो कोशन इस पर कर लिए हैं हमने एक कोशन और इस पर कर ले दे हैं हम फटा-फट से आपको करके बताना है कि यद अगर व्रित की त्रिजा साथ ना हो करके 56 सेंटीमीटर्स या मीटर ले ले लेते हैं 56 मीटर्स हो तो उसका क्षेत्र फल फाइंड कीजिए फटा-फट से आप अपनी नोट्बुक में फटा-फट से करिए आपके पास 20 सेकिंड का टाइम है फटा-फट से आप इसको सॉल करिए कि अगर व्रित की त्रिजा आपके पास 56 मीटर्स है तो उसका क्षेत्र फल ग्याद कीजिए दोस्तों यहां पर एक चीज का बहुत ही अच्छे से द्यान रखना है कि जब आप कैलकुलेशन करते हैं किसी चीज को गुना करते हैं या भाग करते हैं तो वहां पर खास द्यान रखना है आपको क्योंकि यहां पर मिस्टेक स्पॉर्बलास में कोई मिस्टेक नहीं होगी आप गलती अगर कर सकते हैं तो हो सकता है कि गुना या भाग में गलती हो जाए तो वहां पर थोड़ा सा अगर आप केरफुल होकर कि करते हैं तो आपका कुशन 100% सही जाने वाला है करेक जाने वाला है तो इसका सुलीशन देख लेते हैं सुलीशन वही दिया है व्रत की त्रिज्जा बराबर 56 मीटर और हम जानते हैं व्रत का क्षित्रफल बराबर होता है पाई आर स्केर पाई का जो वेल्यू होती हो दी वाइस बटे साथ आर की वेल्यू 56 इसको काड़ते हैं तो हमें पता है आठ इंटू साथ चपन होता है तो यहां पर आठ आ जाएगा अब जब आठ और वाइस को गुना करते हैं तो आठ दू नी सोला च्छे एक यहां पर केरी हो जाएगा आठ दू नी सोला और एक सत्रा एक सो चैयत्तर इंटू 56 आपट आपट से इनको गुना कीजे एक सो चैयत्तर इंटू 56 है जब इसको हम मैटिप्लाई करते हैं 6517 और यह जो है यह हो जाएगा 9856 मिटर स्केर यानी 9856 मिटर स्केर जो है इसका आँसर आएगा तो उसका शेत्रफल आप अगर आपका और अगर आपने रॉंग किया है तो आप मैच करके देख लीजिए कि आपकी कहा मिस्टेक हुई है तो प्रेक्टिस हमारी हो चुकिए हमने तीन कोशन एक ही पॉर्मला पर कर लिए है तो इसी से रिलेटेड अतरीजा से ख्रितरफल और शेत्रफल से रिलेटेड आपका जो होग यदि किसी वृत की तरीजा 21 सेंटीमेटर होती है तो उस वृत का क्षेत्रफल ग्याद कीजिए वापी से रिपीट कर दूँ यदि किसी वृत की तरीजा 21 सेंटीमेटर होती है तो उसका क्षेत्रफल ग्याद कीजिए तो आपको इस कुशन का आंसर कमेंट बोक्स में कमेंट करना है तो यह हो गया हमारा एक कोशन इसी के साथ आपका जो नेक्स कोशन है होग वो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है कुशन है यदि व्रत की त्रिजा साथ सेंटीमेटर हो तो उसका क्षेतरफल ग्याद कीजिए और दोस्तों इसके बाद एक और कोशन आपका होग त्र इसरा कोशन होग जो है आपकी स्क्रीन पर कि यदि किसी व्रत का क्षेतरफल 616 सेंटीमेटर है तो उसकी त्रिजा ग्याद कीजिए तो दोस्तों तीन कोशन जो आपको मिले हैं आपको उनके करेक्ट आंसर्स अगर मिल जाते हैं और उनको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है चलिए दोस्तों होफुली ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी खेतरफल के बारे में आप सभी ने अच्छे से पढ़ा होगा वृत के खेतरफल के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि दो सेकेंडरी व्रत जो होते हैं उनके बीच में जो शेत्रफ रहीएगा जैसे जैसे हमारी वीडियोस आगे बढ़ेंगी आपको सब समझ आएगा बस आपको क्या गरना है one by one is videos को देखते जाना है और home work को साथ की साथ करते जाना है तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती हैं तो लाइक करेगा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेगा कमेंट करेगा और इसी के साथ चैनल को सब्क्राइब जरूर करेगा ताकि हमारी अपकमिंग वीडियो आपके फॉन पर जो नोटिफिकेशन्स हैं वो आते रहें तो इसी के सा का हमें सपोर्ट चाहिए अगर आप हमें सपोर्ट करते हैं तो हम लाइव क्लासेज लेकर आएंगे और वह भी प्री ओप कोस्त बिल्कुल फरी में दोस्तों लाइक करेगा शेयर करेगा जरूर जरूर और आल बैस पॉर यॉर्सल्फ सड़ीज